C U E T U G का एप्लीकेशन फॉर्म है जो 2020 के लिए वो स्टार्ट हो चुका है। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम स्टेप बाय स्टेप कैसे फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है उसके ऊपर टच करके ये पेज पे आप पहुंच जाएंगे। जैसे ही ये पेज में पहुंच जाने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन आप करेंगे तो इधर आपको दो ऑप्शन दिखाई देगा, एक न्यू रजिस्ट्रेशन और लॉगिन। तो न्यू रजिस्ट्रेशन है उसके ऊपर आप लोगों को क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करके जैसे इधर आएंगे तो इधर सबसे पहले इन्फॉर्मेशन बुलेटिन देखने को मिलेगा। अगर आपको स्टेप बाय स्टेप कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो उसके ऊपर आप फिल करके पीडीएफ ओपन करके आराम से देख सकते हो। इसके बाद स्क्रॉल डाउन करके आप नीचे आएंगे तो इधर आपको दिखाई देगा फीस का क्राइटेरिया दिखाई देगा। फिर फिर से नीचे आएंगे तो आपको नीचे एक डिक्लेरेशन दिखाई देगा, उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। फिर क्लिक here to process है उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको इधर तीन स्टेप फॉलो करना है। एक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना है, फिर आपको ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करना है, फिर आपको पे एग्जामिनेशन फ़ी यानी कि फ़ीस आपको पे करना है। इसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करने के लिए सबसे पहले आपकी जो टेंथ की मार्कशीट है यानी कि मेट्रिकुलेशन की जो मार्कशीट है उसके हिसाब से अपना जो नाम हो फिल कर देंगे। उसके बाद जो आपके फादर का नाम है मेट्रिकुलेशन मार्कशीट के हिसाब से वही आप इधर फिल करेंगे। फिर आपके जो मदर का नाम है वो यहाँ फिल कर देंगे। उसके बाद नीचे आएंगे तो आपकी जो भी डीओबी यानी कि जो डेट ऑफ बर्थ है वो आप इधर आराम से सिलेक्ट कर लेंगे। इसमें इधर डे सिलेक्ट करेंगे, इधर मंथ सिलेक्ट करेंगे और इधर आपका जो ईयर है साल है वो सिलेक्ट कर लेंगे। फिर इसके बाद जो जेंडर आता है जेंडर पर ओके करके मेल या फीमेल आप जो भी है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद नेशनलिटी में आपको इंडियन सिलेक्ट करना है तो उसके ऊपर आप टच करेंगे तो पहले इंडियन आ जाएगा, उसको आप सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद जो इधर आइडेंटिटी टाइप दिखाई दे रहा है उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो इसमें रेशन कार्ड आ जाएगा, बैंक पासबुक है, ड्राइविंग लाइसेंस है, जो भी आपके पास वो जो आइडेंटिटी है वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। जो भी आइडेंटिटी आप सिलेक्ट करेंगे उसके हिसाब से आपको जो आइडेंटिफिकेशन नंबर है आपको फिल कर देना है। उसके बाद इधर आएंगे तो अब आपका प्रेजेंट एड्रेस फिल करना है कि आप, आप जिधर भी रहते हो निवास का जिधर भी रहते हो उसका नाम फिल कर देंगे। बाद में यहाँ जो कंट्री आता है उसमें आप इंडिया सिलेक्ट कर लेंगे। बाद में जो भी आपका स्टेट आता है वो स्टेट सिलेक्ट कर लेंगे। स्टेट सिलेक्ट करने के बाद ऑटोमेटिक ही नीचे यहाँ सब डिस्ट्रिक्ट आ जाए आ जाएंगे। तो अपने स्टेट के हिसाब से आप जो भी डिस्ट्रिक्ट में रहते हो वो सिलेक्ट कर लेंगे। बाद में जो आपका पिन कोड आता है वो पिन कोड इधर फिल कर देंगे। उसके बाद जो भी आपका वैलिड ईमेल आईडी है वो ईमेल आईडी यहाँ फिल करेंगे। उसके बाद फिर से ईमेल आईडी कंफर्म करेंगे। उसके बाद जो आपका वैलिड मोबाइल नंबर है वो मोबाइल नंबर डाल देंगे। उसके बाद फिर से आप अपना जो कंफर्म मोबाइल नंबर है वो कर लेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे जो ऊपर का एड्रेस और नीचे का एड्रेस यानी कि प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों सेम सेम है तो आप इसके ऊपर क्लिक करके दोनों कॉपी कर सकते हैं। अगर वो दोनों अलग अलग है तो आप फिर से फिल कर सकते हैं। तो मेरा दोनों सेम सेम है तो इसके ऊपर क्लिक करके मैं दोनों कॉपी कर लूँगा। इसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ आपको अब पासवर्ड फिल करना है। तो पासवर्ड अपने हिसाब से जो भी बनाना है वो आप आराम से बना सकते हो। पासवर्ड अपने हिसाब से मन मनपसंद पासवर्ड आप बना सकते हैं। एक बार फिल करने के बाद दूसरी बार आपको कंफर्म करना पड़ेगा। फिर इधर जो सिक्योरिटी क्वेश्चन है उसके ऊपर आपको टच करना है। उसके ऊपर आप टच करके इधर कोई भी आप सिक्योरिटी क्वेश्चन ले सकते हैं जो आपको याद रहे। तो मैं इधर what is the name of your first school, मेरा जो फर्स्ट स्कूल का उसका सिक्योरिटी क्वेश्चन मैं लेके इधर उसका आंसर दे देता हूँ। ये अगर कभी आपका पासवर्ड भूल जाए, फॉरगेट करने की ज़रूरत पड़े तो इसकी आपको ज़रूरत पड़ेगी।
इसके बाद आप नीचे आएंगे तो इधर आपको सिक्योरिटी पिन दिखाई देगा। ये सिक्योरिटी पिन आपको ये ब्लैंक जगह है उसमें डाल के बाद में सबमिट करना है। इसके बाद आप जैसे ही सबमिट करेंगे आपका ऐसा दिखाई देगा, आपका जो प्रीव्यू फॉर्म है वो खुल जाएगा। इसमें कोई भी अगर मिस्टेक है तो आप आराम से उसको सुधार सकते हो। तो अगर मेरे को सब कुछ ओके लग रहा है तो मैं इसके ऊपर सबके ऊपर टिक कर दूंगा। मेरा नाम बराबर है, डी ओ बी बराबर है, father name, mother name, email ID, mobile number, present address, permanent address, ये सब कुछ मेरा बराबर है। उसके बाद मैं इधर डिक्लेरेशन दे दूंगा और फिर नीचे आके इधर अगर मेरे को इसमें कोई भी सुधार करना है तो इसके ऊपर मैं क्लिक करूंगा तो मैं सुधार भी कर सकता हूं। अगर सब कुछ बराबर है तो submit and send O T P to mobile, उसके ऊपर मैं क्लिक कर दूंगा। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद फिर से आपको कन्फर्मेशन पूछेगा तो इसको मैं ओके कर दूंगा। ओके करने के बाद इधर आप देख सकते हैं कि मेरा जो मोबाइल नंबर है उसमें ओ टी पी भेजा गया है। इधर जो मेरा प्रीव्यू है वो आप देख सकते हो, उसको नीचे ही करेंगे तो मेरा मोबाइल में एक ओ टी पी सेंड किया गया है। तो अभी ओ टी पी आएगा तो हम ओ टी पी डाल के बाद में सिक्योरिटी पिन डाल के फिर से सबमिट करेंगे। तो इधर जो मेरे मोबाइल में ओ टी पी आया वो ओ टी पी मैंने फिल कर दिया। उसके बाद सिक्योरिटी पिन फिल करके बाद में आपको सबमिट करना है। जैसे ही नेक्स्ट करेंगे तो आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली हो गया है। आपको रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली दिखाई देगा। अभी एप्लीकेशन फॉर और पेज फीस करनी बाकी है। तो इधर अप्लाई फॉर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के ऊपर टिक आ जाएगा। बाद में आप नीचे आएंगे तो आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई हो गया है। अभी आपको ईमेल आईडी वेरीफाई करनी है तो वे दे रही है तो इसके ऊपर आप टच करेंगे। इसके ऊपर टच करके बाद में आपको अभी ईमेल आईडी है वो वेरिफिकेशन करनी है। तो आप पहले ऊपर जो ईमेल आईडी दिख सकते हो उसके बाद नीचे फिर से आपको ईमेल आईडी फिल करनी है। ईमेल आईडी वेरिफिकेशन करने के लिए आप अपना ईमेल आईडी इधर दिखाई देंगे। फिर से आपको कंफर्म ईमेल आईडी करके बाद में आपको जो कैप्चा है वो कैप्चा फिर से फिल करना है। तो इधर आप देख सकते हो मेरे ईमेल आईडी में वेरिफिकेशन कोड है वो आ चुका है। वेरिफिकेशन कोड डालने के बाद इधर नीचे सिक्योरिटी पिन डालने के बाद फिर से आपको वेरीफाई करना है। वेरीफाई करने के बाद देखो मेरा ईमेल आईडी वेरीफाई सक्सेसफुली हो गया है। इसके बाद आप नीचे आएंगे तो अभी आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा। तो एप्लीकेशन फॉर्म ओपन होने के नीचे आप देखेंगे कंटिन्यू एप्लीकेशन फॉर्म, उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपकी जो पर्सनल डिटेल है वो पहले से फिल होंगी, वो आपको दिखाई देगी। बाद में इधर आपको कैटेगरी दिखाई देगी तो इसके ऊपर आपको टच करके कैटेगरी सिलेक्ट करनी है। तो कैटेगरी में आप जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी जिस भी कैटेगरी में आते हो वो आपको सिलेक्ट करनी है। इसके बाद अगर आप डाइजेबिलिटी है आपके पास, यानी कि आप दिव्यांगता है तो इसके ऊपर टच करके आप यस करना है। दिव्यांगता डाइजेबिलिटी नहीं है तो आप नो सिलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद नीचे आएंगे तो आपका फादर का नाम इधर दिखाई देगा जो आपने रजिस्ट्रेशन में पहले फिल किया है। उसके बाद फादर के क्वालिफिकेशन, आपके फादर कितने पढ़े लिखे हैं वो आपको सिलेक्ट करने है। उसके ऊपर टच करके अगर पढ़े लिखे नहीं है तो आप नॉट एप्लीकेबल भी कर सकते हो। अगर दसवीं पास है तो इधर ओके कर सकते हो, ग्रेजुएट है तो इधर ओके कर सकते हो। मेरे फादर दसवीं पास है तो मैं इसके ऊपर टच कर दूंगा। बाद में फादर का ऑक्यूपेशन, यानी कि आपका फादर कौन सा बिजनेस करते हैं या फिर क्या करते हैं। तो अगर एग्रीकल्चर है, अगर खेत में काम करते हैं, बिजनेस है, मेडिकल इंजीनियरिंग, तो मेरे फादर फार्मर है तो मैं एग्रीकल्चर सिलेक्ट कर लेता हूँ। बाद में आपका मदर का नाम इधर दिखाई देगा। बाद में आपका मदर का क्वालिफिकेशन, आपके मदर कितने पढ़े लिखे हैं वो सिलेक्ट करना है। तो मेरी मदर पढ़े लिखे नहीं है तो मैं नॉट एप्लीकेबल सिलेक्ट कर लेता हूँ। बाद, बाद में आपके मदर कौन सा बिजनेस या व्यवसाय करते हैं वो सिलेक्ट करना है। तो इसके ऊपर टच करके वो हाउस वाइफ है तो मैं हाउस वाइफ सिलेक्ट कर लूँगा।
आपके मदर जो भी काम करते हो वो आप सिलेक्ट कर सकते हो। बाद में अगर आपका गार्डियन नाम है तो सिलेक्ट कर सकते हो, वरना आप ब्लैंक भी छोड़ सकते हो। बाद में आपको इधर एनुअली फैमिली इनकम सिलेक्ट करनी है, आपकी वार्षिक आयु कितनी है, तो मेरी जितनी मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, आप अपने इनकम सर्टिफिकेट के हिसाब से इधर सिलेक्ट कर लेंगे। बाद में आर यू ट्विन, यानी कि अगर आप जुड़वा है, जुड़वा है तो यस कर सकते हैं, बाकी आप नो सिलेक्ट कर सकते हैं। बाद में इधर आपको डोमिसाइल स्टेट पूछेगा, आप कौन से स्टेट के वतनी हो, तो आपका जो भी स्टेट है वो आप इसमें से सिलेक्ट कर सकते हो। बाद में आपको पूछेगा कि आर यू डायबिटिक, यानी कि आपको डायबिटिक का दर्द है, अगर आप डायबिटिक है तो सिलेक्ट कर सकते हैं या फिर आपको नो कर सकते हो। बाद में प्लेस ऑफ रेसिडेंस, तो इसके ऊपर आप टच करेंगे तो आप ग्रामीण विस्तार से हो या फिर शहर यानी कि अर्बन में हो, शहर में हो तो अर्बन सिलेक्ट करेंगे और गांव से हो तो आप रूरल सिलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद मोड ऑफ प्रिपरेशन, मतलब आप प्रिपरेशन तैयारी कैसे करते हो, करते हो ये एग्जाम की आपको सिलेक्ट करने हैं, ऑनलाइन कोचिंग से करते हो, ट्यूशन क्लास स्कूल से, या फिर इंडिविजुअल ट्यूशन कर सकते हो। आप जो भी तरह आप तैयारी कर रहे हो वो आपको सिलेक्ट करना है। मैं अपने खुद से तैयारी करता हूँ तो मैं सेल्फ सिलेक्ट कर लूँगा। बाद में मीडियम में स्टडी एंड क्वालिफिकेशन एग्जाम, इसके ऊपर आप टच करके आप कौन सी एग्जाम में स्टडी कर रहे हो, तो मैं गुजराती में कर रहा हूँ तो मैं गुजराती सिलेक्ट कर लूँगा। बाद में अभी आपका जो प्रेजेंट एड्रेस है वो आपको इधर दिखाई देगा। बाद में अगर प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस दोनों सेम सेम है वो भी आपको मैंने किया था दिखाई देगा। बाद में अभी अदर कोटा एंड कैटेगरी का ऑप्शन आएगा। बाद में इधर आपको दिखाई देगा do you belong to poverty line, यानी कि बीपीएल में है, अगर बीपीएल में है तो यस करेंगे, बाकी आप इसको सिलेक्ट करके नो कर सकते हो। अगर आप बीपीएल के अंतर्गत आते हैं तो आप बीपीएल सिलेक्ट कर सकते हो। बाद में आर यू कश्मीरी माइग्रेंट, जो आप कश्मीरी माइग्रेंट में है तो यस कर सकते हैं, बाकी आप नो कर सकते हो। इसके बाद अगर आप एक्स सर्विसमैन या ऐसा कुछ है तो इसमें सिलेक्ट कर सकते हो, बाकी आप अगर नहीं है तो आप नो कर सकते हो। बाद में एनसीसी कोटा है तो आप इसमें यस कर सकते हो, बाकी आप नो कर सकते हो। बाद में अगर कोई भी स्पेट स्पोर्ट कोटा है आपके पास तो यस कर सकते हो, बाकी आप नो सिलेक्ट कर सकते हो। बाद में are you board of university employ अगर आप है तो यस कर सकते हो, बाकी नो कर सकते हो। इसके बाद नीचे आएंगे तो इधर आपको सेव का बटन दिखाई देगा, उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो आपका प्रीव्यू आपको इधर दिखाई देगा। प्रीव्यू आपको दिखाई देने के बाद इधर आपको डैशबोर्ड भी दिखाई देगा, अपडेट पर्सनल फॉर्म भी दिखाई देगा। अगर इसमें कुछ सुधार करना है तो अभी भी कर सकते हो। अगर सब कुछ बराबर तो प्रोसेस टू नेक्स्ट सेक्शन, उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे कि जो डिटेल है वो फिल करनी है। तो रिजल्ट स्टेटस आपकी जो दौरान टेंथ है, जो दसवीं है, वो उसकी डिटेल फिल करनी है। तो मैं इधर पास सिलेक्ट कर लेता हूँ। पासिंग ईयर मैंने कब दौरान दसवीं पास की है तो मैं इधर ट्वेंटी नाइन दो हज़ार उन्नीस सिलेक्ट कर लेता हूँ। आपने जब भी दसवीं पास की है वो आप सिलेक्ट कर सकते हो। क्वालिफाइंग एग्जाम तो मैं इधर टेंथ सिलेक्ट कर लेता हूँ। प्लेस ऑफ स्कूलिंग आपने कहाँ से दौरान दसवीं पास की है, गाँव से या शहर से, शहर से की है तो अर्बन, गांव से की है तो आप रूरल सिलेक्ट कर सकते हो। टाइप ऑफ स्कूल और कॉलेज, आपकी जो दसवीं पास की है वो सरकारी है या सेल्फ फाइनेंस है, केंद्रीय विद्यालय है, जी है, जवाहर नवोदय विद्यालय हो, जिससे भी आपने पास की है वो सिलेक्ट कर सकते हो। मैंने गवर्नमेंट से की तो मैं गवर्नमेंट सिलेक्ट कर लेता हूँ। क्वालिफाई एग्जामिनेशन कंट्री कहाँ से आपने पास की तो मैं इंडिया से की है तो इंडिया सिलेक्ट कर लूँगा। क्वालिफाई एग्जामिनेशन स्टेट कौन से स्टेट से पास की है वो आप सिलेक्ट करना है तो मैं गुजरात सिलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि मैंने गुजरात से की है। क्वालिफाई एग्जामिनेशन डिस्ट्रिक्ट मैंने गुजरात सिलेक्ट किया तो मेरे गुजरात के सभी डिस्ट्रिक्ट आ जाएंगे। आप अपने हिसाब से डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट कर सकते हो। बोर्ड का नाम तो मैंने गुजरात से पास किया तो गुजरात का बोर्ड आएगा। इसमें इंडिया के सभी बोर्ड है, आप जिस भी बोर्ड से पास किए वो बोर्ड आप सिलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद आपको स्कूल का नाम और एड्रेस फिल करना है तो आपने जो भी दसवीं जहाँ से भी की है उसका पूरा स्कूल का नाम विद एड्रेस फिल करना है। मैंने सिर्फ इधर डेमो के हिसाब से लिखा है, आप अपने हिसाब से जिधर भी अपने स्कूल धोरण दसवीं की है उसका पूरा नाम और एड्रेस साथ में लिख देंगे। फिर आपने जहाँ से धोरण दसवीं पास किया उसका पिन कोड इधर फिल कर देंगे। फिर आपके धोरण दसवीं में जो टेंथ में जो रोल नंबर था वो रोल नंबर इधर फिल करेंगे। फिर आपका रिजल्ट मोड क्या था, परसेंटेज में था या सी जी पी ए में था, ये आपको सिलेक्ट करना है। अब अपने मार्कशीट के हिसाब से आप सिलेक्ट कर सकते हो। परसेंटेज के हिसाब से मेरा था तो मैंने इधर सिलेक्ट किया तो मैक्सिमम मार्क मेरे धोरण दसवीं में कितने मैक्सिमम मार्क थे वो मैंने इधर फिल कर दिए जो आपकी मार्कशीट में लिखा होगा। उसके बाद कितने मेरे टेंथ में मार्क आए वो मैंने इधर फिल कर दिया। वो फिल करने के बाद आपका जो परसेंटेज होगा वो ऑटोमेटिक ही इधर आ जाएगा। ये उसकी जो डिटेल है वो फिल करनी है। तो सबसे पहले रिजल्ट स्टेटस आपको दिखाई देगा, उसके ऊपर क्लिक करेंगे आपको दो ऑप्शन आएगा। अगर आप बारहवीं कर रहे हो तो आप अपेयरिंग सिलेक्ट करेंगे, अगर बारहवीं आपने पास की है तो आप पास सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैं अभी हाल में बारहवीं कर रहा हूँ तो मैं अपेयरिंग सिलेक्ट कर लूँगा। ये अपेयरिंग सिलेक्ट करेंगे तो ऑटोमेटिक इधर 2022 आ जाएगा, क्योंकि मेरा अपेयरिंग है मैं 2022 में ख़त्म करूँगा। क्वालिफाइंग एग्जाम पे आप सिलेक्ट करेंगे तो इधर ट्वेल्थ आ जाएगा। प्लेस ऑफ स्कूलिंग कहाँ से की है, गांव या शहर, तो मैं गांव से हूँ तो मैं रूरल सिलेक्ट कर लूँगा। टाइप ऑफ स्कूल कॉलेज, सरकारी स्कूल है, सेल्फ फाइनेंस स्कूल है, केवी है, कोई भी जो भी स्कूल है वो आप सिलेक्ट करना है। मैं सरकारी में कर रहा हूँ तो सरकारी सिलेक्ट कर लूँगा। क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन कंट्री तो मैंने इंडिया से कर रहा हूँ तो इंडिया सिलेक्ट कर लूँगा। बाद में क्वालिफाई एग्जामिनेशन स्टेट मैं गुजरात से कर रहा हूँ तो मैं गुजरात सिलेक्ट कर लूँगा। आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हो। बाद में जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है अपने स्टेट के हिसाब से वो आप सिलेक्ट कर सकते हो। बोर्ड का नाम तो सभी जो बोर्ड है अपने इंडिया के वो सब बोर्ड आ जाएंगे, उसमें से आप अपना जो बोर्ड है वो सिलेक्ट कर सकते हो। बाद में आपने जो भी चाहे आप बारहवीं कर रहे हो या आपने कर लिया है पहले तो उसका जो पूरा नाम है वो फिल करेंगे साथ में एड्रेस के साथ भी। उसके बाद जो बारहवीं कर रहे हो और कर लिया है तो उसका जो भी पिन नंबर है वो यहाँ फिल करेंगे। फिर अगर बारहवीं का आपका कोई रोल नंबर आया है तो इधर फिल कर सकते हो, नहीं आया है तो आप वेट भी कर सकते हो। अगर आपने बारहवीं पास कर ली है तो जैसे हमने टेंथ की डिटेल फिल की थी उसके हिसाब से आप डिटेल फिल कर सकते हो। इसके बाद इधर सेव का बटन आएगा, उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद हमारा दूसरा स्टेप भी फिल हो गया है। अभी हम नीचे आएंगे तो हमारा जो प्रीव्यू है आप देख सकते हो। उसके ऊपर आने के बाद अगर इसको कुछ सुधार करना है तो सुधार भी कर सकते हो, अपडेट कर सकते हो। अगर सब कुछ बराबर है तो प्रोसेस टू नेक्स्ट सेक्शन उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। बाद में अभी नेक्स्ट पेज में आएंगे तो यूनिवर्सिटी और प्रोग्राम है उसका डिटेल फिल करना है तो स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे, आपको सिलेक्ट यूनिवर्सिटी नेम दिखाई देगा, उसके ऊपर टच करेंगे तो सभी यूनिवर्सिटी दिखाई देगी जो इसके साथ कनेक्टेड है। तो जो भी यूनिवर्सिटी से आपको पढ़ाई करनी है वो सिलेक्ट कर सकते हो। मैं गुजरात से हूँ तो central university of Gujarat select कर लेता हूँ। सिलेक्ट प्रोग्राम नेम तो आपको जो भी कोर्स में एडमिशन लेना है वो आपको सिलेक्ट करना है, अपने यूनिवर्सिटी के हिसाब से आप कोर्स सिलेक्ट कर सकते हो। तो मुझे इधर बी ए में एडमिशन लेना है जर्मन स्टडी में तो वो सिलेक्ट कर लूँगा। बाद में इधर आपको ऐड बटन दिखाई देगा, उसके ऊपर टच करेंगे तो इधर वो ऐड हो जाएगा। उसके बाद आपको यूनिवर्सिटी प्रोग्राम सिलेक्शन प्रीव्यू दिखाई देगा, उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है।
उसके ऊपर क्लिक करने के बाद हमारा तीसरा स्टेप भी खत्म हो गया। इसके बाद अगर इसमें सुधार करना है तो अपडेट कर सकते हो। बाद में नीचे आने के बाद आपको इधर प्रोसेस टू नेक्स्ट सेक्शन दिखाई देगा, उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके ऊपर आपको क्लिक करने के बाद अभी आपको जो लैंग्वेज है वो सिलेक्शन करने को आएगा। बाद में नीचे आएंगे तो इधर आपको अभी लैंग्वेज सिलेक्ट करने का ऑप्शन दिखाई देगा। तो लैंग्वेज फ्रॉम सेक्शन वन, इसके ऊपर आप टच करेंगे तो इधर जो भी आपको लैंग्वेज अपने हिसाब से सिलेक्ट करनी हो कर सकते हो। मैं गुजरात से हूँ तो मैं गुजराती सिलेक्ट कर लेता हूँ। बाद में स्पेसिफिक सब्जेक्ट सिलेक्ट करना है तो अपने हिसाब से आप सब्जेक्ट सिलेक्ट कर सकते हो। स्पेसिफिक सब्जेक्ट टू सिलेक्ट करना है तो वो भी आप अपने हिसाब से सिलेक्ट सब्जेक्ट कर लेंगे। बाद में इधर पूछेगा कि do you want to apply for general test section three, अगर आपको अपने हिसाब से सिलेक्ट करना है, ठीक है। वो करने के बाद आप नीचे आएंगे तो select test paper subject select for second slot, second slot के लिए भी आपको अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लेना है। वो वो सिलेक्ट करने के बाद नीचे आपको फिर से डिक्लेरेशन देना है, फिर से आपको सेव के बटन पे ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपका जो टेस्ट पेपर डिटेल है वो भी ओके हो गया। अगर आपको अपडेट करना है तो अपडेट भी आप कर सकते हो। इसके बाद नीचे आएंगे तो फिर से आपको प्रोसेस टू नेक्स्ट बटन है, उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद अभी एग्जाम आप किधर देना चाहते हो आपको डिटेल फिल करनी है तो इधर आपको सिलेक्ट का ऑप्शन दिखाई देगा, उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो मैं अभी गुजराती में देना चाहता हूँ, गुजराती सिलेक्ट करेंगे। आप बंगाली, इंग्लिश, हिंदी, कन्नड़ा, मलयालम, अब जिस भी लैंग्वेज में देना चाहते हो सिलेक्ट कर सकते हो। मैं गुजरात से हूँ तो गुजराती सिलेक्ट करूँगा। सिलेक्ट सिटी प्रेफरेंस वन, उसके ऊपर क्लिक करने के बाद मैं गुजरात में ही देना चाहता हूँ तो मैं गुजरात सिलेक्ट कर लूँगा। आप जो भी स्टेट में देना चाहते हो उसमें आप सिलेक्ट करेंगे। फिर इधर गुजरात में सिलेक्ट करने के बाद जो जिधर भी सेंटर है वो मैं सिलेक्ट कर लूँगा। आप अपने स्टेट के हिसाब से जो सेंटर है वो आराम से आप सिलेक्ट कर सकते हो। एग्जाम सेंटर सिलेक्ट करने के बाद नीचे आपको सेव का बटन दिखाई देगा, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। टेस्ट पेपर डिटेल और एग्जाम डिटेल भी अभी ओके हो गया। अभी नीचे आपको प्रीव्यू आएगा, प्रोसेस टू नेक्स्ट बटन पर ओके कर देना है। ओके करने के बाद अभी आपको डॉक्यूमेंट है वो अपलोड करना है। डॉक्यूमेंट अपलोड आपको जेपीजी या जेपीईजी में करना है। फोटो सिग्नेचर, फोटो आपका 10 से 200 केबी के बीच में होना चाहिए। फिर सिग्नेचर 4 से 30 केबी के बीच में होना चाहिए। डॉक्यूमेंट जो सर्टिफिकेट मार्कशीट अपलोड करेंगे वो पीडीएफ में 50 केबी से 300 केबी के बीच में होना चाहिए। तो सबसे पहले आप इधर फोटोग्राफ, सिग्नेचर, टेंथ की मार्कशीट और कैटेगरी सर्टिफिकेट अपलोड करना है। तो अपलोड करने के लिए आप सिलेक्ट फाइल है उसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अपने मोबाइल या फिर जो पीसी है उसमें से आप वो डॉक्यूमेंट अपलोड कर लेंगे। अपलोड करने के बाद आपको प्रोसेस टू प्रीव्यू का सेक्शन दिखाई देगा। कंप्लीट डॉक्यूमेंट अपलोड होने के बाद आपको प्रीव्यू का ऑप्शन दिखाई देगा। प्रीव्यू का ऑप्शन बराबर है कि नहीं आपको चेक कर लेना है। अगर वो बराबर है तो उसके बाद आप फाइनल सबमिट कर देंगे। फाइनल सबमिट करने के बाद आपको फीस पेमेंट का ऑप्शन दिखाई देगा, उसके बाद आपको फीस पेमेंट कर देना है। तो या ऐसे आप स्टेप बाय स्टेप फॉर्म भर सकते हो। अगर इसके हिसाब से कोई भी आपको प्रॉब्लम आएगा तो नीचे कमेंट्स कर देना। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना।